अगर पिना सोचे समझे घर में आई हुई चीजों को यूज करते जाए न तो बाई डिफॉल्ट ऐसे ही यूज करते जाएंगे लेकिन अगर दिमाग का प्रॉपर इस्तमाल कर लिया जाए तो इस एक चीज के अंगिनत इस्तमाल करके नई तरह से घर की छोटी से चोटी औरगनाईजेशन और लाइफ को इसी गोइंग बनाया जा सकता है तो इसका फाइदा कही तरह से उठाया जा सकता है जैसे अचानक गैस्ट आ जाएं या घर में किसी टाइम खाना किसी वज़ा से ना बना हो या आप खुद घर पर अवेलिबल ना हो तो इस स्टफिंग की टिकियां या कबाब या फिर कीमे के पराठे बनाया जा सकते हैं स्टफ पराठे बना कर फ्रीज करने का तरीका अलरी बहुत बार शेयर कर चुकी हूँ या आइडिया आपके साथ शेयर करूँ जिसमें मैं आपने देखा कि पॉलिथिन नीचे रखकर पहले मैंने एक इंच की लेयर बना ली सारी स्टफिंग की उसके बाद एक और पॉलिथिन रखकर उपर और थोड़े से ये कट्स लगा लिए बस ये जो निशान दे दिया है थोड़ा सा प्रेस करके ताके बाद में जब ये फ्रीज हो जाए ना तो इनको निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाए एक मार्जिन सा ड्रा हुआ होगा तो उसी जगा से फिर उनको निकालना मुश्किल नहीं होगा असान हो जाएगा और अब ये देखें ये फ्रीज हो ग में ला सकती हूं और अब इनको दोबारा से बड़ी ट्रेय से निकाल कर इस बाउल में रख दूँगी तो यह फ्रीज हुई है तो बाउल के अंदर अराम से यह पिक की जा सकती है इस बाउल को अब मैं फ्रीजर में रख दूँगी तो जगा भी कम गहरेगा क्योंकि फ्रेय तो एट टाइम जादा जगा गहरे थे और मेरी प्राब्लम भी सॉल्व हो गई अब ये बच्छों के जो जँंक फ्राब्त है उनके साथ पीजा के साथ इस तरह के पीजा प्रोटेकर जाता है तो मुझे बहुझे सारे questions आये थे कि इन पीजा प्रोटेक्टर्स के को हम किस तरह से reuse कर सकते हैं तो बहुत सारे तो मैं already share कर चुकी हूँ देखते हैं सबसे पहले हम kitchen में यूज होने के लिए इनको देखते हैं तो हमारी जो fancy crockerी होती है जो occasionally यूज होती है इसको संभालना भी थोड़ा मुश्किल होता है तो इस वज़ा से इस तरह के फ्लीज या mesh bags जो आते हैं उनके ये tissue जो लेकर उनके pieces काट कर तो अब इनको हम लेयर कर देंगे इन प्यालों बाउल्स प्लेट्स इन सबके दरम्यान हाँ paper bag भी आप यूज कर सकते हैं ये सारी चीज़ें आप यूज कर लें और इनको accordingly size के according आप बस इनकी cutting कर लें और उसके बाद ना इनको इनके अंदर layering कर दें Saucers के अंदर मेश बैग रख दें बड़ी plates के अंदर paper bags की cuttings रख दें और इस तरह से आपकी plates बिल्कुल secure हो गई है ना आवाज आएगी ना scratches पढ़ेंगे और ना ही तूटने का खत्रा होगा तो इन सब को settle करने के बाद अब इन पीजा प्रोटेक्टर्स की बारी आती कि इनको हम कैसे यूज करने वाले है तो पहले हम इसके उपर नैनो टेप लगा लेंगे बहुत अच्छे से fix रहेगी कहीं पे इसको हिलने नहीं देगी आप देख रहे हैं कैबनेट के दिवार के साथ इसको मैं अटैच कर दिया है तो हमारी जो राइस डिशिस होती है ना उनको बस इस तरह से हम वर्टिकली अजस्ट कर देंगे और उसके साथ ही हम प्लेट्स को या अकॉर्डिंगली जैसी भी आप अपनी सेटिंग करना चात है तो आप यह देखें कितनी चीजें हमारी इनो ने उक्यूपाइ कर ली और हमारी वर्टिकल स्पेस भी यूज हो गई तो बेस्ट हो गया यह उसके बाद ना जितने भी गैजट्स पड़े में लाइक आपका जो ओवन है उसकी वे साइड वाली स्पेस जो ना उनको अच् करते करते दिल करता है ना कभी कोई सीरीज देखें ड्रामा देखें कोई रेसिपी फॉलो कर रहे हूं तो हमें अपना फोन रखने की प्राबलम होती है तो इस तरह से प्राबलम भी हमारी फोन रखने की सॉट आउट हो जाती है बिलकुल फिक्स रहता है स्क्रोल करते अपना जो वाइपर है किचन का उसको हैंग कर सकते हैं तो बहुत अच्छा इसका हैंगर बन जाता है और जब भी हमें जुरुत पड़ेगी हम इसको उतारेंगे और अपने सिंक को या किसी भी एरिया को हम वाइप कर लेंगे तो इस तरह से अब लिविंग रूम में आ जाते हैं या किसी और भी जगा जहां पर भी आपको जुरुत हो तो इसको फिक्स करके हम अपनी जितनी भी कीज आना घर की उनको हम इसके उपर हैंग कर सकते हैं चलें चलते हैं बैडरूम की तरह टो इसको हमने इसे निगलेक्ट किया हुता है हमें नहीं पता होता कि हम इस पेस को कितना इफेक्टिवली यूज कर सकते हैं तो बस यहां पर भी मैंने एक प्रोटेक्टर लगा दिया अब ये मेरी rings का बहुत सारे लोग पूछते हैं तो अब आप देख भी लें इनको रात को सोते वक्त ना मैं बस इस तरह से इसके ओपर हैंग कर देती हूँ तो ये होता है कि मुझे कोई disturbance नहीं होती, मेरी चीज मेरे पास होती है और इनको गुम होने का भी कोई खच्चा नहीं होता है इसी तरह आप अपनी कोई भी चीज यहां हैंक करके रख सकते हैं तो बेडरूम के अंदर हमारी जितनी भी और कैबनेट्स होती हैं, ड्रेसिंग एरिया होता है या हमारी वाट्रोब होती है वहां पर भी कहीं पर भी हम इनको प्लेस करके दोर के साथ तो हम अपनी तस्वीः या कोई भी related स्टफ हैंग कर सकते हैं तो इस तरह चीज़ हमारी नजरों के सामने भी रहती है, और प्रोटेकटिड भी रहती है तो इसी तरह washroom की तरफ देख लिते हैं, कैसे यूज मे ला सकते हैं इन प्रोटेक्टर्स को तो मैंने बस नैनो टेप अप्लाई की है और इसको बस किसी भी जगा जहां पर भी मुझे अपने नजरों के सामने रखनी है ना कुछ चीजें जैसे के नहाने के लिए वाश रूम जाना है तो मेरी जितनी भी हैर एकसेसरीज होंगी ना उनके लिए एट टाइम जगा नहीं होती हमें उनको वाश बेसन के एरिया पर रखना पड़ता है तो इनको इस तरह से मैं बालों से उतारूंगी जो भी एकसेसरीज मैंने लगाई होंगी और उनको हैंकर दूंगी मेन वाइल मैं अपना शावर ले लूँगी तो उसके बाद पिर इनको मैं रिमूव करके तो यूज कर लूँगी तो कितना जबदस रह गया ना चोटी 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 चीज़ें होती हैं और इनको इतने अच्छे इस्तमाल में लाया जा सकता है अभी बात यहीं खतम नहीं हुई जितने भी हमारे स्विंग एसेंशल्स आना जब भी हम मशीन के पास बैठते हैं काम करने के लिए तो मशीन का ये जो एरिया होता है ना यहां पर हम इसको लगा सकते हैं गाने के बाद हम इसके उपर कौन-कौन सी चीजें रख सकते हैं जो के हमें नॉमली यूज में आती हैं जिसे हमारी फिर्की या रील्स वगएरा हो गई जितनी भी हमारी थ्रेड रील्स हो गई उनको प्लेस करने में यह बहुत हैलफुल हो जाती हैं हमारी नजरों के सामन था तो देख लें लोगों को नहीं पता यह था बनारी थे मैंने का जो चलो जितने लोगों नहीं पता आओ देक Demokraten तो सबसे पहले 30 मैं ले लिया बस उसको हलका सा मैंने टॉस करना शुरू कर दिया आप इसमें हीन भी आड़ कर सकते हैं प्रॉपर डाइजेशन के लिए ज्यादा तेज फ्लेम आपने नहीं रखना तो ये बिल्कुल एकदम डाक हो जाएगा इसका अरॉमा उस तरह का नहीं आएगा तो बस जब ये लाइट ब्राउन हो गया इसको फिर मैंने थंडा कर लिया थंडा करने के बाद इसको इस तरह से ग्राइंडर में मैं इसको कोर्सली ग्राइंड कर लूँगी अब आपने यहाँ पर ये ख्याल रखना है कि इसको बहुत ज़दा टाइम नहीं लगाना वकफे वकफे से बस थोड़ा थोड़ा टाइम लगाके इसको अपने कोर्सली ग्राइंड करना है लाइक इसको दरदरा सा रखना है क्योंकि ये बिल्कुल फाइन सा हो जाएगा ना तो ये उस तरह स्प्रेड नहीं होगा उस तरह से इसका टेस्स नहीं आएगा ये दरदरा सा होगा तो इसका अरोमा भी इतना जबदस होगा कि आप सारे घर में पता चल जाएगा कि आज आप भले बना रहे हैं in time see you super duper soon in my next video till then Allah Hafiz and bye bye